Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, girls top, gents half sweater, full sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने एट के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हमने अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालने हैं, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे। देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, फिर धागा पीछे करेंगे, छह फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः। अब नेक्स्ट हमने इन्हीं आठ फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, छह फंदे सीधे, दो चार और छः। फिर धागा अपनी साइड, लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। प्रोजेक्ट के हिसाब से फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, छह फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, छह फंदे सीधे। बैक साइड से देखिए सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे। अब देखिए जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बुनेंगे और जो फंदे उल्टे हैं उनको उल्टा बुनेंगे। तो दो फंदे सीधे बुनेंगे और छह फंदे उल्टे बुनेंगे। अब नेक्स्ट देखिए इन्हीं आठ फंदों का प्रोसेस रिपीट होगा। दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, छह फंदे उल्टे। लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे आ जाएंगे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, छह फंदे सीधे बुनेंगे, दो तीन चार पाँच छः, धागा अपनी साइड करेंगे। नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, छह फंदे सीधे, तीन, चार, पाँच, छः, धागा अपनी साइड, लास्ट के दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, धागा पीछे ही रहेगा। अब देखिए एक दो, दो फंदे आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक फंदा बनाएंगे, इस तरीके एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। अब नेक्स्ट इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदे आगे, ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट फंदे को, नेक्स्ट दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। ये देखिए फिर नेक्स्ट दो फंदे आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, फिर देखिए एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर नेक्स्ट दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट हमने इन्हीं आठ फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। धागा पीछे ही रहेगा, दो फंदे सीधे बुनेंगे। फिर देखिए ये जो नेक्स्ट छह फंदे हैं उल्टे, इनमें पैटर्न आएगा तो इनको आगे करेंगे दो फंदे, फिर ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट दो फंदे आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे और एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, धागा पीछे ही रहेगा। फिर इन दो फंदों को आगे करेंगे, स्पेस में सिलाई डालेंगे और एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए फिर नेक्स्ट देखिए लास्ट में दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करना है। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह दो फंदे उल्टे, छह फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, छह फंदे सीधे, लास्ट में दो फंदे उल्टे आएंगे, लास्ट का फंदा सीधा आएगा। यही प्रोसेस हमने रिपीट करना है। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.